उधारन एक प्रश्ण एक व्रित्त का व्यास 14 सेंटीमीटर है व्रित्त की परीधी एवं छेत्रफल ग्याद कीजिए इस प्रश्ण में एक ऐसे व्रित्त की परीधी एवं छेत्रफल ग्याद करना है जिसका व्यास 14 सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास बराबर 14 सेंटी मीटर तब वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी? वृत्त की त्रिज्या आर बराबर होगा व्यास का आधा याने की 14 बटे 2 इससे हमें मिला 7 सेंटी मीटर अब हम वृत्त की परीधी और उसका छेत्रफल ग्याद कर सकते हैं हम जानते हैं कि वृत्त की परीधी बराबर होता है 2 पाई आर 2 पाई का मान हम लिख लेते हैं 22 बटे 7 और तिज्या का मान होगा 7 सेंटी मीटर सरल कर लें से 7 कम साथ हमें क्या मिला 2 गुणेद 22 इसका परीधी हमें बिल गई वृत्त की परीधी बराबर 44 सेंटी मीटर चलिए अब हम वृत्त का छेत्रिफल ग्याद कर लेते हैं वृत्त का छेत्रिफल बराबर होगा पाई आर का वर्ग पाई का मान रख लें 22 बटे 7 और तिज्या हमारे पास है 7 सेंटी मीटर तो हो गया 7 का वर्ग इसे सरल करने के लिए हम 7 के वर्ग को लिख लेते हैं 7 गुणेट 7 7 एकम 7 7 एकम 7 हमें क्या मिला 22 गुणेट 7 जिसका मान होगा 154 वर्ग सेंटी मीटर तो इस प्रकार हमें वृत्त की परीधी प्राप्त हुई 44 सेंटी मीटर और वृत्त का 6 फल